सामने में माता का मंदिर दिख रहा है, आप देख सकते हैं। ये रेलवे स्टेशन से ही दिखता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, और कुछ तस्वीरें बनाई गई हैं। और hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं मनोज आप लोगों का स्वागत करता हूं एक नए ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि नवरात्रि स्टार्ट हो चुका है और माँ के दर्शन के लिए बहुत सारे भक्त आने वाले हैं। और अभी हम हैं छत्तीसगढ़ के एक ऐसे प्लेस में जहाँ पे माँ बम्लेश्वरी का तीर्थ स्थल है। तो यहाँ पे हम लोग हम आप लोगों को दर्शन कराने के लिए आए हैं। साथ ही साथ बताएंगे कि यहाँ पे कैसे पहुँच सकते हैं, दर्शन कैसे कर सकते हैं और यहाँ पे रोपवे की क्या सुविधाएं हैं, क्या चार्ज हैं। पूरी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है, तो पूरी वीडियो को जरूर देखना है। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं और भक्तों का भीड़ देख सकते हैं। बहुत सारे भक्त लोग यहाँ पे दर्शन के लिए जा रहे हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा क्राउड है, बहुत सारे लोग आज नवरात्रि का पहला दिन को दर्शन करने के लिए जा रहे हैं। तो इस प्रकार पूरी वीडियो को जरूर देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो आइए हमारे साथ घूमिए maa bamleshwari के द्वार।
शक्ति रूपी maa bamleshwari देवी का मंदिर डोंगरगढ़ की पहाड़ियों पर स्थित है, जो कि छत्तीसगढ़ राज्य के राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट में का एक प्रमुख शहर है और यह हावड़ा मुंबई रेल मार्ग पर स्थित है, जो कि रायपुर से सौ किलोमीटर तथा नागपुर से एक सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अगर आप यहाँ पर हवाई मार्ग से आना चाहते हैं तो नज़दीक का एयरपोर्ट रायपुर एयरपोर्ट है, जहाँ के लिए शहर के प्रमुख शहरों से आसानी से हवाई जहाज़ मिल जाती है। लेकिन मेरा मानना है कि यहाँ के यहाँ आने के लिए सर्वोत्तम साधन ट्रेन ही है और यहाँ के लिए देश के सभी प्रमुख शहरों से आसानी से रेलें मिल जाती हैं।
यह मंदिर डोंगरगढ़ रेलवे स्टेशन से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यहाँ पर जब पहुँचेंगे तो आपको सामने में ये गेट दिख जाएगा और इस गेट से अंदर आने के बाद आप लेफ्ट साइड में देखेंगे जहाँ से मंदिर की चढ़ाई शुरू होती है और राइट साइड में बहुत सारी दुकानें बनी हुई हैं जहाँ से आप प्रसाद और ज़रूरत की चीज़ें खरीद सकते हैं।
दोस्तों अभी हम लोग मंदिर जाने से पहले प्रसाद ले लेते हैं और प्रसाद क्या क्या है यहाँ पे तो देख लेते हैं। उसके पहले थोड़ा सा हाथ धो लेते हैं। और यहाँ पे यहाँ पे प्रसाद का क्या क्या रेट है भाई बताइए थोड़ा।
सब रेट से भैया सौ रुपये से स्टार्ट है। नारियल चुन्नी सिंगार अगरबत्ती, उसके बाद जोड़ा नारियल वाला लेंगे तो सर ये डेढ़ सौ रुपये का आएगा। एक नारियल आपके नाम पे चढ़ जाएगा, एक नारियल आपको वापस मिलेगा प्रसाद।
अच्छा, मतलब यहाँ का वो सिस्टम है नहीं है?
हाँ, ये पूरा सेटअप रहता है, माता सुहागन है ना, पूरी चुन्नी सिंगार अगरबत्ती के साथ चढ़ता है।
ठीक है, ले लीजिए अपने हिसाब से आप लोग प्रसाद जो है।
जैसे आपकी श्रद्धा वैसे ले लीजिए।
प्रसाद का ये रेट है और आप यहाँ से साड़ी ले सकते हैं, चुन्नी ले सकते हैं और जो भी आपको आवश्यकता की चीज़ें हैं यहाँ से ले सकते हैं। तो जब भी आप आते हैं यहाँ पर तो दर्शन करने से पहले यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से स्टेप्स बाई पैदल जा सकते हैं और रोपवे का जो रास्ता है यहाँ से है। रोपवे हम लोग गए थे, बहुत ही ज़्यादा क्राउड था और मंदिर सामने में ऊपर में है। तो प्रसाद लेने के बाद लेके चलते हैं, यात्रा को स्टार्ट करते हैं, फिर आप लोगों को भी दिखाते हैं। हाँ,
हम वाला नान ब्लॉग
आप लोग का भी ब्लॉग है,
नहीं, हम लोग को भी नानो ब्लॉग।
डाल देंगे डाल देंगे डाल देंगे, हाँ डाल देंगे।
एला यूट्यूब में डालबी तो का नाम है यूट्यूब?
क्या नाम है तुम्हारा?
समीर ठाकरे।
ठाकरे। तुम्हारा
आकाश आगे।
ये क्या करते हो यहाँ पे?
हाँ,
यहाँ पे
काम कर काम पे आते हैं।
यहाँ पे अपना ही दुकान है।
अच्छा, प्रसाद का दुकान है ना ये, ठीक है,
आपकी अपनी दुकान ठाकरे प्रसाद भंडार।
बहुत बढ़िया है। चलो और बोलो कुछ।
भाई के चैनल को लाइक करो, फॉलो करो और सब्सक्राइब करो।
सब्सक्राइब करो।
चलो भाई ठीक है, मिलके बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे माँ बम्लेश्वरी देवी का ये जो ललाट पे हम लोग बांध लिए हैं, अभी हम लोग पूरा एंट्री हो गया है हम लोग का बम्लेश्वरी माँ के द्वार पे, और लेके चलेंगे आप लोगों को, फिर दिखाएंगे। तो अभी आए तो यहाँ पे दर्शन कर सकते हैं। नवरात्रि का आज पहला दिन है, आज से ही नवरात्रि स्टार्ट हुआ है। लेके चलते हैं, चलिए।
रोपवे जाने का मार्ग है, यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे माँ बम्लेश्वरी रोपवे कैंटीन भी है। देखते हैं और भी क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। टिकट काउंटर कितने बजे खुलता है और भी क्या क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलने वाली है, तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बता देता हूँ।
रोपवे का टिकट ऑनलाइन माध्यम से भी मिलता है और ऑफलाइन माध्यम से भी मिलता है। अगर आप ऑनलाइन माध्यम से लेना चाहते हैं तो रात के बारह बजे से सुबह के सात बजे तक आप बुक कर सकते हैं। वहीं जब आप ऑफलाइन के माध्यम से लेते हैं तो आपको काउंटर पे जाना होगा और वहां से आप टिकट ले सकते हैं। लेकिन नवरात्रि जब स्टार्ट होता है तो ऑनलाइन वाला जो माध्यम है उसको बंद कर दिया जाता है। बंद करने का रीज़न है भीड़ को कंट्रोल करने के लिए। और यहाँ पे देख सकते हैं जिस दिन हम लोग गए थे यात्रा पर उस दिन बहुत ज़्यादा क्राउड थी, तो हम लोग पैदल जाने के ही मूड में थे। हम लोग सिर्फ रोपवे आपको इस वीडियो में दिखाना चाहते थे, इसलिए मैं इसको कवर किया हूँ। अब जान लेते हैं रोपवे का जो चार्ज है एक साइड का चालीस रुपये प्रति हेड। और आप जाने के लिए या तो आने और जाने के लिए दोनों एक साथ ही टिकट ले सकते हैं या अलग अलग भी ले सकते हैं। ऊपर में भी काउंटर बना हुआ है, आप वापसी में वहाँ से भी टिकट ले सकते हैं। लेकिन एक जगह से ही टिकट ले ले तो बेटर रहेगा आने और जाने का, ताकि आपको दो बार लाइन में लगना ना पड़े, इसलिए। और यहाँ पे जो रोपवे का बुकिंग काउंटर है इसके लेफ्ट साइड में आ, ब्रेकफास्ट काउंटर भी है, जहाँ से आप नाश्ता कर सकते हैं। नाश्ता करने के बाद और भी बहुत सारे दुकान हैं यहाँ पर, जहाँ से आप मार्केटिंग भी कर सकते हैं।
दोस्तों देख सकते हैं सामने में मंदिर जाने का मार्ग है और यहाँ से ही मंदिर की चढ़ाई स्टार्ट होती है। करीब करीब एक हज़ार से ग्यारह सौ स्टेप्स हैं यहाँ पर। तो चलेंगे, बहुत सारे लोग लोग आए हैं यहाँ पे दर्शन करने के लिए, देख सकते हैं आप सामने। और यहाँ पे भीड़ को कंट्रोल करने के लिए बांस लगाया गया है ताकि ज़्यादा क्राउड हो। तो आज नवरात्रि का पहला दिन है, जिसके वजह से क्राउड ज़्यादा होने की हो सकती है, तो इसी को ध्यान में रख के ये सभी चीज़ें यहाँ पे की गई हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ से भक्त लोग जाएंगे और जाने के बाद दर्शन करने जाएंगे। लेके चलते हैं आप लोगों को भी। मैं बा माँ बम्लेश्वरी का लोगो जो है मैं अपने सिर पर लगा चुका हूँ और बहुत ही अच्छा फीलिंग आ रहा है, बहुत ही मन शांति यहाँ पर महसूस कर रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो चलते हैं लेके आप लोगों को भी। और देख सकते हैं यहाँ पे पीछे बहुत सारे भक्त लोग जा रहे हैं। अभी सुबह के सात बजकर बीस मिनट हो रहे हैं और सात बज के बीस मिनट पर हम लोगों ने अपना यात्रा स्टार्ट कर लिया है। प्रसाद वरसाद नीचे से ही हम लोग ले लिए हैं। प्रसाद का रेट जो है नॉमिनली ये ठीक ठाक है। हमने डेढ़ सौ, पचास, सौ, दो सौ के हिसाब से आप कोई भी प्रसाद अपने हिसाब से आप ले सकते हैं। तो बने रहिएगा।
जब यहाँ पे आप एंट्री लेंगे तो एंट्री लेने के बाद आपको ऐसा देखने को मिलेगा, जो कि धूप से बचने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय किया गया है यहाँ पे। और बाहर का नज़ारा ये है, ऐसे भक्त लोग इधर से आ रहे हैं, तो देख सकते हैं। यहाँ पे आप फ़ोटो वोटो भी शूट करा सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पे जो है बहुत ही अच्छी व्यवस्था है, भक्तों को भीड़ को देख के क्राउड को कंट्रोल करने के लिए ये सभी व्यवस्थाएं यहाँ पे की गई हैं। और यहाँ पे धूप से बचने का भी बहुत ही अच्छा उपाय है। यहाँ का स्टेप्स देखते हैं कैसा है। मैहर का मैहर माँ का दर्शन करने के लिए हम लोग जब गए थे तो वहाँ पे स्टेप्स तो बहुत खड़ी चढ़ाई थी, वहाँ पे भी एक हज़ार पचास स्टेप्स हैं वहाँ पे, और बहुत ही खड़ी चढ़ाई थी वहाँ पे, डेढ़ दो घंटे वहाँ भी लगे थे। लेकिन यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे सीढ़ियाँ कैसी हैं, फिर बताएंगे आप लोगों को।
दोस्तों अभी हम लोग पहुंच चुके हैं मेन पॉइंट पर, जहां से पैदल मार्ग स्टार्ट होता है। और सामने देख सकते हैं यहीं से बहुत सारे स्टेप्स बने हुए हैं और यहीं से आपको चढ़ना है ऊपर की तरफ। और यहाँ से ग्यारह सौ स्टेप्स आपको पार करके maa bamleshwari देवी का दर्शन करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और लेके चलते हैं आपको maa bamleshwari के धाम में, और वहाँ पे दिखाते हैं कि यहाँ से कैसा नज़ारा दिखता है। फिर एक एक चीज़ दिखाएंगे और रास्ते में जो भी चीज़ें मिलेंगी वो भी दिखाएंगे। क्या क्या चीज़ें मिलती हैं मुझे भी मालूम नहीं, आगे चल के वीडियो में देखेंगे।
थोड़ी देर आराम करने के बाद फिर से हम लोग अपने रास्ते की ओर प्रस्थान कर चुके हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे भक्तों का जो हुजूम है, और यहाँ पे बहुत ही सारी अच्छी सुविधाएं हैं जहाँ पे आप पैदल मार्ग में आप आराम कर सकते हैं। जैसे कि आप सौ दो सौ मीटर दो सौ स्टेप्स चलने के बाद आप यहाँ पे आराम कर सकते हैं। बहुत सारे यहाँ पे सुविधाएं हैं, बैठने के लिए बनाए गए हैं, चेयर हैं और ये सभी सारी सुविधाएं हैं। तो यहाँ पे थोड़ा भी महसूस नहीं होगा, थकावट महसूस नहीं होगा। तो आप आ सकते हैं यहाँ पे दर्शन करने के लिए। बहुत ही अच्छा प्यारा मंदिर है ये, और भक्तों का बहुत सारा हुजूम यहाँ पे आया है, देख सकते हैं दर्शन करके बहुत सारे लोग जा रहे हैं। तो मैं भी लेके चलता हूँ आप लोगों को और आगे दिखाता हूँ। और यहाँ से जो सीढ़ियाँ हैं थोड़ी सी ऊंची ऊंची हैं, और इससे पहले की जो सीढ़ियाँ थी वो बहुत ही अच्छी थी, ज़्यादा चढ़ाई नहीं था, तो थकावट नहीं होने वाला है हमको जहाँ तक महसूस हो रहा है। देखते हैं आगे क्या होता है। दोस्तों Maa Bamleshwari का जो मंदिर है उससे थोड़ी दूर ही नीचे यहाँ पर एक शंकर भगवान का, भोले बाबा का मंदिर है, जहाँ पे ऐसी नक्काशियाँ की गई हैं। शेषनाग बहुत सारे बनाए हुए हैं यहाँ पे, और यहाँ भी क्राउड है, बहुत सारे भक्त लोग दर्शन के लिए यहाँ भी आए हैं। तो देख सकते हैं सामने में क्या चीज़ें हैं, ये दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। यहाँ पे दोस्तों शंकर भगवान का आपने दर्शन कर लिया। यहाँ पे बहुत बड़ा शेषनाग बनाया गया है और वहीं पे एक शिवलिंग भी है जहाँ पे आप दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों जब आप यात्रा शुरू करेंगे तो रास्ते में बहुत सारे व्यू पॉइंट्स देखने को मिल मिलने वाले हैं यहाँ पे, और आप आएंगे तो मिलेंगे भी। और सामने देख सकते हैं एक तालाब भी दिख रहा है, बहुत ही लंबा चौड़ा तालाब है यहाँ, और बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। और यहाँ से नीचे में dongargarh city दिखता है। छोटा ही शहर है, आबादी ज़्यादा नहीं है यहाँ पर, डेंसिटी जो है बहुत ही कम है। और यहाँ पे भोले बाबा का मंदिर है, यहाँ भी दर्शन ज़रूर करें, आए तो रास्ते में ही पड़ता है। और बहुत सारे भक्त लोग यहाँ पे दर्शन कर रहे हैं। और इधर से व्यू पॉइंट्स देख सकते हैं आप। आप लोग पीछे बैठे हैं। अरे क्या हो गया? हाँ, अरे छोटी को पीने दो, तू तो सब पूछ दी ल, दीदी तो सब पाइप को खराब कर दी, कैसे पिएगी?
मैंने नहीं पिया।
आपने नहीं पिया, और छोटी कैसे पिएगी, उसका पाइप तो खराब हो गया है।
एक काम चलो, तो पाइप पर डाल दो ना।
बना रहेगा। ले ले, फेंकना नहीं। अरे वही ले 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 ले। रुक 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 रुक।
यहाँ पे सामने में जय माँ बम्लेश्वरी धाम अंतिम दुकान का बोर्ड दिख रहा है, और यहाँ पे यहाँ तक आप प्रसाद ले सकते हैं, आगे आपको सुविधाएं नहीं मिलेंगी। और ये लास्ट दुकान है, इसलिए प्रसाद यहाँ तक ले ही लें जब आते हैं आप, क्योंकि आगे हो सकता है दुकान ना मिले, वापस आना पड़ेगा आपको प्रसाद लेने के लिए, इसलिए आप यहाँ पे प्रसाद ले सकते हैं।
सौ सीढ़ी जाना है ना।
यहाँ सामने में आप रेलवे स्टेशन देख सकते हैं और सामने में रोपवे भी जा रहा है, इसे भी आप देख सकते हैं। और बहुत सारे भक्त लोग यहाँ पे दर्शन करके आ रहे हैं। नज़दीक से भी रोपवे में दिखा दूंगा आप लोगों को। और सिटी ऐसा दिखता है, सामने में बहुत बड़े बड़े तालाब भी है, दो तालाब दिख रहे हैं, उधर भी हिल्स दिख रहे हैं। और सामने में रेलवे स्टेशन है और सामने में ही शहर भी दिख रहा है, दोनों तरफ ही है। और बहुत ही अच्छा व्यू पॉइंट, सामने से सूर्य की लाइट आ रही है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे देखने के लिए, देख सकते हैं। तो यहाँ से अब लाइन लगना पड़ेगा। और यहाँ पे महिला प्रवेश द्वार है, यहाँ पे पुरुष प्रवेश द्वार है। तो महिला अलग लाइन हो जाएगा और पुरुष का अलग लाइन हो जाएगा। यहाँ से दर्शन के लिए जा सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों बहुत सारा क्राउड देख सकते हैं आप, जहाँ से कि क्यू यहाँ से बनना शुरू हो जाएगा दर्शन के लिए। और देखिए बहुत सारे लोग यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे रुके हुए हैं और दर्शन के लिए जाएंगे। आगे और भी ज़्यादा क्राउड हो सकता है। और सामने में रोपवे।
ऐसे तो इस मंदिर में सालों भर भक्तों का तांता लगा रहता है, लेकिन नवरात्रि की एक अलग ही बात है। और नवरात्रि का आज पहला दिन है और भक्तों का भीड़ आप लोग देख सकते हैं वीडियो में। और बहुत सारे लोग आए थे दर्शन करने के लिए, माता से माता का दर्शन करने के लिए, मिलने के लिए। और यहाँ पर जो दर्शन की जो सुविधा दी गई थी बहुत ही अच्छा था सुविधा। और क्योंकि आप एक से दो मिनट तक आराम से दर्शन कर सकते हैं यहाँ पे, कोई ऐसा इशू नहीं था। हमने भी एक से दो मिनट तक दर्शन किए और मन बहुत अच्छा लगा यहाँ पे आने के बाद। तो आप लोग भी आ सकते हैं। आज अभी नवरात्रि चल रहा है, नवरात्रि में ज़्यादा क्राउड होता है, ऐसे सालों भर तो आप आ ही सकते हैं दर्शन के लिए यहाँ पे। और ज़्यादा कोई डिस्टेंस भी नहीं है रेलवे स्टेशन से। मंदिर में अच्छे से दर्शन हो जाने के बाद अब हम लोग मंदिर से नीचे उतरने लगे थे। और उतरने के बाद कुछ ही दूरी पर हम लोगों को मन्नत प्लेस दिखा, जहाँ पे भक्त लोग मन्नतें मांग रहे थे। और मन्नतें पूरे होने के बाद कुछ लोग यहाँ पर धागा भी खोल रहे थे। तो हम लोगों ने भी यहाँ पर गए, कुछ फ़ोटो शूट भी किए और कुछ मन्नतें भी मांगी, जिसमें से मैंने भी एक यहाँ पर धागा बांधा।
दोस्तों दर्शन हो जाने के बाद अब खर्च की बात कर लेते हैं। आप रेलवे स्टेशन आना होगा, आपको रेलवे स्टेशन से मंदिर तक डेढ़ किलोमीटर की दूरी में आप बीस रुपये प्रति हेड की दर से यहाँ पे खर्च कर सकते हैं। अगर आप रोपवे से आते हैं तो उसका अलग खर्च है, मैंने बता दिया है। और यहाँ पे आप सुबह आ सकते हैं, डे ट्रिप कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो घंटे से ज़्यादा दर्शन में नहीं लगते हैं समय, इसलिए आप डे ट्रिप ही प्रेफर करें, क्योंकि यहाँ पे दूसरी कोई प्लेसेस नहीं है घूमने के लिए। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं।